समय पर मिलने वाले। हरिशंकर परसाई। आदमी तीन तरह के होते हैं। पहले, समय पर घर ना मिलने वाले, दूसरे, समय पर किसी के घर ना जाने वाले, और तीसरे होते हैं न समय पर घर मिलने वाले और ना ही समय पर किसी के घर जाने वाले। इसके बाद कुछ मुट्ठी भर जीवधारी बचते हैं जो समय पर घर मिलते हैं और समय पर दूसरे के घर जाते भी हैं। सज्जनतावश हम इन्हें भी आदमी कह देते हैं। ये असल में टाइम पीस हैं। ये घर में रहेंगे तो टाइम पीस देखते रहेंगे और बाहर होंगे तो हाथ घड़ी देखते रहेंगे। इन्हें हम बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर इनकी चर्चा करना व्यर्थ है। चर्चा तो उसकी करनी है जिन्होंने सुबह आठ बजे घर मिलने का वादा किया था, पर वे घर पर नहीं हैं। हम उनकी बैठक में इंतज़ार कर रहे हैं। बड़ा लड़का शिष्टता का निर्वाह करने के लिए बैठा हुआ है, कोई किताब पढ़ रहा है। वह बीच बीच में आंख की कोर से हमें देख लेता है कि हमने उठने की तैयारी की है या नहीं। हम तनाव कम करने के लिए उससे उसकी पढ़ाई के बारे में पूछ लेते हैं, खेल वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं। वह हमारे बड़े सवाल का छोटा सा जवाब देता है और हमें लगता है कि हम बच्चे हैं और किसी बुजुर्ग के सामने बैठकर बचकानी बकबक कर रहे हैं। हम अखबार पढ़ने लगते हैं, समाचार पढ़कर विज्ञापन पढ़ने लगते हैं, बीच बीच में पूछ लेते हैं, कहाँ गए हैं? वह जवाब देता है, पता नहीं। कब तक आएंगे? पता नहीं। कुछ कह गए थे? कुछ नहीं। हम फिर अखबार देखने लगते हैं। लड़का ऊब उठा है और बस चाहता है कि हम टलें, मगर हमें ज़रूरी काम है। भीतर औरतें परेशान हैं, उनका बाहर स्वतंत्रता से निकलना बंद है। पास ही दरवाज़ा है, भीतर की औरतों की आवाज़ सुनाई पड़ती है। यह अच्छा है, सवेरे से आकर बैठ गया है तो उठने का नाम ही नहीं लेता। अरे जब कह दिया कि घर पर नहीं है तो जाता क्यों नहीं? है कौन ये? अरे वही है, क्या नाम है उसका, कुछ काम धाम है नहीं तो यहाँ बैठे वहाँ बैठे। पर इनकी भी तो आदत है, जिस तिस से कह देते हैं कि घर पर आना। हमारा चेहरा लाल हो जाता है, कान की लोरियां जलने लगती हैं, मगर हमें ज़रूरी काम है। आखिर हम उठते हैं, लड़के से कहते हैं, अच्छा अब हम जाते हैं, कह देना कि वह आए थे। लड़का बहुत कम खुश होकर नमस्ते करता है और हमें विदा करता है। शाम तक वे कहीं मिल जाते हैं तो चौंक कर कहते हैं, अरे मैं तो भूल ही गया, तुम्हें बड़ी परेशानी हुई होगी ना।
अरे मुझे सख्त अफसोस है। अच्छा कल आठ बजे आ जाओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। दूसरे दिन आठ बजे हम फिर पहुँचते हैं। बड़ा लड़का फाटक पर आकर हमारे पूछने के पहले ही कह देता है कि वे घर पर नहीं है। कहाँ गए हैं? पता नहीं। कब तक लौटेंगी? पता नहीं। कुछ कह गए हैं? कुछ नहीं। वह फाटक तक इसलिए भागता आया है कि हम वहीं से लौट जाएँ, मगर हमें काम है और हम खुद फाटक खोलकर भीतर आ जाते हैं। छोटा लड़का हमें देखकर दरवाजे से ही चिल्लाता हुआ भीतर जाता है, ओ अम्मा, वह फिर आ गया। हम बैठक खाने में बैठ जाते हैं। बड़ा लड़का किताब पढ़ने लगता है। हम कल का अखबार पढ़ने लगते हैं। लड़का मुँह छुपाकर हंसता है। छोटे बच्चे दरवाजे पर आ आकर हमें देख जाते हैं। भीतर औरतों की बातचीत सुनाई देती है। अरे लो वह फिर आकर बैठ गया, बड़ा मट्ठर आदमी है। जब कह दिया है कि आदमी घर पर नहीं है तो जाकर अपना काम धाम क्यों नहीं देखता? काम धाम हो तो कुछ देखे। सब हंसती हैं। छोटा लड़का सारे परिवार की भावना समझकर दरवाजे पर आकर कहता है, ए पापा बाहर गए हैं। हम अनसुना कर देते हैं। लड़का फिर कहता है, ए पापा बाहर गए हैं। बड़ा लड़का इसे अनुचित समझता है और उसे डांट देता है, ए मुन्ने भाग यहाँ से, चुप। छोटा लड़का भाग जाता है मगर फिर आता है, ए पापा बाहर गए हैं। ए मुन्ने चुप, चांटा खाएगा अभी। मुन्ने को अब इस खेल में मजा आने लगा है। वह दरवाजे पर आकर बार बार कहता है कि ए पापा बाहर गए हैं। बड़ा लड़का उसे फिर डांटता है। वह खिलखिलाकर ताली बजाकर भीतर भाग जाता है और फिर आता है। हम उठते हैं और कहते हैं, पता नहीं वे कब आएँगे, अच्छा अब हम चलते हैं। बड़ा लड़का बहुत खुश होता है और जब हम फाटक बंद करने के लिए मुड़ते हैं तो देखते हैं कि लगभग सारा परिवार खिड़की और दरवाजे पर है और बड़ी दिलचस्पी से हमें जाते हुए देख रहा है। इतनी तपस्या के बाद अगर वे कभी घर पर मिल गए तो लगता है कि भगवान को पा लिया। जो लोग समय तय कर भी घर नहीं मिलते वे मुझे भगवान के एजेंट मालूम होते हैं। वे हमें अभ्यास कराते हैं कि कैसे बिना ऊबे अवमानना की अवहेलना करके अनिश्चित काल के लिए किसी के दरवाजे पर इंतज़ार किया जाता है। भगवान के दरवाजे पर तो कई जन्म इंतज़ार करना पड़ता है। अगर इधर कुछ अभ्यास हो गया तो उधर आसानी पड़ेगी। और दूसरी बात यह है कि इंतज़ार से प्रेम बढ़ता है। हर क्षण वही मन में रहता है और आँखें फाटक पर बिछी रहती हैं। प्रेम का नाप इसी बात से तो होता है कि कौन आपका कितनी देर तक इंतज़ार करता है।
मेरे एक दोस्त हैं, उनसे मैं मिलने का समय तय कर लेता हूँ, पर उस वक्त हरगिज़ उनके घर नहीं जाता। यह निश्चित है कि वे घर पर होंगे ही नहीं। समय की पाबंदी के लिए जितनी सावधानी चाहिए, उससे कम कभी समय पर ना मिलने के लिए चाहिए। मैं उनके घर ऐसे वक्त जाता हूँ जब उनसे मिलने की बिल्कुल संभावना नहीं है और वो मिल जाते हैं। उनके जहाँ होने की उम्मीद है, वे वहाँ ना होकर वे वहाँ होंगे जहाँ उनके होने की उम्मीद नहीं है। वे किसी कमेटी के सदस्य हैं जिसकी बैठक में उन्हें होना चाहिए, मगर उस वक्त वे घर पर मिल जाएंगे। जब मेरा उनसे नया परिचय था और कुछ औपचारिकता बाकी थी, तब उन्होंने मुझे दूसरे दिन ग्यारह बजे खाने पर बुलाया। मैं ठीक ग्यारह बजे पहुंच गया। मालूम हुआ कि वे घर पर ही नहीं है। आते ही होंगे यह सोचकर मैं बैठ गया। बारह बज गए तो मैंने उनके लड़के से पूछा, अरे कहाँ गए हैं? उसने कहा, कुछ पता नहीं है। कब आएंगे, कुछ बता के गए हैं? उसने कहा, कुछ नहीं बता गए। मैं बैठा रहा। जब एक बज गया तब लड़के ने कहा, आपको कुछ ज़रूरी काम होगा। मैं उसे कैसे बताता कि क्या काम है। इतना मैं अलबत्ता समझ गया कि इस परिवार में मेरे भोजन का कोई सिलसिला नहीं है। मैं थोड़ी देर बैठकर उठ गया। शाम को मुझे मालूम हुआ कि जब मैं उनके घर पर बैठा था तब वे खुद दूसरे के घर भोजन कर रहे थे। मुझे मिले तो बहुत दुखी हुए। कहने लगे, अरे बड़ी गलती हो गई, मैं भूल ही गया। फलां के यहाँ बैठा था, उन्होंने बहुत जोर दिया तो मैंने खाना वहीं खा लिया। अच्छा कल ज़रूर आओ। कई सालों के उनके साथ के अनुभवों से मैंने सावधानी की एक दीवार अपने आसपास खड़ी कर ली थी। वे जिस वक्त घर मिलने का वादा करते थे उस वक्त मैं कभी जाता ही नहीं था, और जब वे मेरे घर आने की बात तय करते तो मैं बेखटके बाहर घूमता था। मुझे विश्वास था कि वे उस वक्त नहीं आएंगे। शाम को सात बजे उन्होंने आने को कहा तो सुबह के सात बजे भी आ सकते हैं। वे घर से इधर आने के लिए ही निकलेंगे, पर रास्ते में जो मिल जाएगा उसी के हो जाएंगे। उससे बातें करने लगेंगे, उसके घर चले जाएंगे, वहाँ खाना खा लेंगे और तब उन्हें याद आएगा कि किसी से मिलने का वक्त तय किया था। वे हड़बड़ा कर भागेंगे, पर रास्ते में अगर कोई और भी मिल गया तो उसी के साथ हो लेंगे। लेकिन कई सालों बाद मेरी सावधानी की दीवार फिर टूट गई। हमारे एक मित्र का तबादला हो गया। मित्र से भी उनके अच्छे संबंध थे। मिले तो भावुक हो उठे, अरे अब न जाने कब मिलना होता है, इतनी दूर चले जाओगे, कब जा रहे हो? मित्र ने तारीख बताई।
वे बोले, तो कल शाम को हमारे साथ भोजन करो, तुम और परसाई दोनों आओ। देखो भूलना मत, मैं राह देखूंगा। मेरे मन में खटका तो हुआ, पर उस भावुकता और आत्मीयता में मैं भी गाफिल हो गया। दूसरे दिन शाम को हम उनके घर पहुंच गए। वे घर पर नहीं थे। हम दोनों अब सचेत हो गए। मित्र ने कहा, यार उन्हें जानते हुए भी तुमने कल हाँ कर दिया। मैंने कहा, निमंत्रण तो तुम्हारा था, मैं बाधक क्यों बनता? उसने कहा, लेकिन हम आ क्यों गए, हाँ कह देते पर आते नहीं। मैंने कहा, पर उन्होंने भोजन का प्रबंध करवा लिया हो तो फिर ना आना कितना बुरा होता। उसने कहा, कहाँ प्रबंध कराया होगा यार, लड़के से पूछ लो ना। मैंने लड़के से पूछा, क्यों, वे कुछ कह गए हैं? वह बोला, जी नहीं, वे तो कुछ नहीं कह गए। हमने एक दूसरे की तरफ देखा, उठ पड़े। रास्ते में किसी ने बताया कि वे अमुक जगह बैठे हैं। हम वहां पहुंचे। इससे पहले कि मैं उनसे शिकायत करूं, वे उस मित्र से बोले, अरे तो कब जा रहे हो? देखो भाई, जाने से पहले हमारे साथ भोजन जरूर करना। बोलो कब आ रहे हो? कल शाम को ही आ जाओ। वे इस तरह बोले जैसे उन्हें तबादले का समाचार अभी अभी मिला है। अब हम पूरी तरह से रक्षा के लिए तैयार थे। मित्र ने कहा, आजकल मेरा बिल्कुल अनिश्चित है, इसलिए समय तय करना तो कुछ ठीक नहीं है, मैं किसी भी दिन आ जाऊंगा। वे बोले, हाँ हाँ, कभी भी आ जाओ, तुम्हारा घर है और मैं तो हमेशा घर पर ही रहता हूँ। ऐसे लोगों की निंदा भी होती है कि वे समय का कोई ख्याल नहीं रखते और अपना तथा दूसरों का वक्त खराब करते हैं। पर मेरा मत दूसरा है। ऐसे लोग ज्ञानी हैं। वे जानते हैं कि काम अनंत है और आत्मा अमर है। जल्दी वे करें और समय का ख्याल वे रखें जिनकी उम्र पचास साठ साल की होती है। हमारी उम्र तो करोड़ों साल है, क्योंकि आत्मा कभी नहीं मरती और जो काम इस जन्म में पूरे नहीं हुए उन्हें अगले जन्म में पूरे कर लेंगे या उसके बाद वाले में। इस बार आत्मा ने मनुष्य का चोला लिया है, अगली बार वह मेंढक का चोला भी ले सकती है। तब मेंढक के रूप में हम वे काम पूरे कर लेंगे जो आदमी के रूप में नहीं कर पाए। अरे जल्दी क्या है। समय पर मिलने वाले। हरिशंकर परसाई।